Dear students, as you know that the chapter, last chapter of the book non competitive market is continue. तो इस सीरीज में हम पढ़ेंगे, देखिए this table is showing at page number 90 पर एक टेबल जो शो हो रही है। This table is showing the prices and revenue show कर रही है इस टेबल में। अब देखिए मैंने पहले भी एक बार समझाया है आपको, लेकिन जो स्टूडेंट ठीक से नहीं जान पाए हैं इस टेबल को समझना बहुत ज़रूरी है। तो प्राइसेस एंड रेवेन्यू, तो there is given the quantity 0 to 13 तक क्वांटिटी यहाँ पर आपको दिख रही है, किसी भी गुड्स की quantity, then price of the goods and total revenue क्या गेन किया है हमने। तो टी आर इक्वल क्या होता है, क्यू मल्टीप्लाई पी, यानी कि क्वांटिटी और प्राइस का मल्टीप्लाई टी आर होता है, यानी कि टोटल रेवेन्यू होगा। अब ए आर क्या होगा, average revenue divided by quantity, यानी कि टी आर को क्वांटिटी से डिवाइड कर देते हैं तो आ जाता है एवरेज रेवेन्यू। अब जो भी चेंजिंग है हमारे रेवेन्यू में वो होती है मार्जिनल रेवेन्यू। ठीक है क्लास, अब कैसे ये कैलकुलेट हुआ, मान लीजिए हम इसको थर्ड नंबर को हम समझ लेते हैं एक बार में कि थ्री क्वांटिटीज हैं सोल्ड की गई, तो प्राइस थी 8.5 रुपीज पर क्वांटिटी, 8.5 मल्टीप्लाइड, तो total quantity, total revenue calculate कैसे हुआ, 8.5 मल्टीप्लाई 3, तो 25.5 टोटल रेवेन्यू हो गया। ठीक है, अब एवरेज रेवेन्यू क्या है, 8.5, यहाँ पर प्राइस 8.5 है, एवरेज क्या हुआ कि एवरेज मतलब क्या होता है पर यूनिट ऑफ आउटपुट 8.5। ठीक, एम आर कहाँ से आया, 7.5, ये कहाँ से आया, ठीक, ये जानना जरूरी है कि 7.5 एम आर हुआ वो कहाँ से आया है, ये कैसे आया, चेंजिंग इन टोटल रेवेन्यू। ठीक है, पहले 18 था, अब 25.5 हो गया, इन दोनों का डिफरेंस ही तो एम आर है। ठीक वैसे ही 25.5 और 32 का डिफरेंस 6.5 है, 4 यूनिट्स प्राइस 8, 8 4 या 32 हो गए यहाँ पर नेक्स्ट में, और चेंजिंग कितनी हुई, यानी कि एवरेज रेवेन्यू 8 रहा और 6.5 डिफरेंस है 25.5 और 32 का। ठीक है, डिफरेंस इज 6.5। ओके।